गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हो बेटा सभी? तो बेटा हम लाइकेन में जनन पढ़ रहे थे और लाइकेन में कायिक जनन अपना हो गया था और अलैंगिक जनन हो गया था और तीसरा जो प्रकार है जनन का वो है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, यानी लाइकेन जो है उनमें लैंगिक जनन। ये अच्छा क्वेश्चन है और एक दस नंबर का बनता है कि लाइकेन में लैंगिक जनन। ठीक बेटा, लाइकेन में जो लैंगिक जनन है वो समानतया एस्को, एस्को लाइकेन जो होती है उसमें होता है। एस्को लाइकेन जो है उसमें लैंगिक जनन जो है ये पाया जाता है। और लैंगिक जनन में केवल कवकांश, लैंगिक जनन में केवल कवकांश जो है यही भाग लेता है, शैवलांश का कोई हिस्सा नहीं होता है। शैवलांश जो है ये लैंगिक जनन में भाग नहीं लेता है, केवल कवकांश जो है यही लैंगिक जनन में भाग लेता है। ठीक है, और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कौन सी लाइकेन में मिलता है? एस्कोलाइकेन जो है उनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पाया जाता है। और इस सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में केवल लाइकेन का कवकांश ही भाग लेता है, शैवलांश जो है ये भाग नहीं लेता है। ठीक है बेटा, इसमें क्या होता है कि जो कवक तंतु हैं, कवक कवकांश भाग लेता है, अतः कवक तंतु जो होते हैं इनमें सबसे पहले लैंगिक, लैंगिक संरचनाओं का निर्माण होता है। सबसे पहले किसका निर्माण होता है? लैंगिक जो संरचनाएँ हैं उनका निर्माण होता है। जैसे हम बात करें कि नर जनन जो संरचना होती है, नर जनन जो संरचना है वो स्पर्मोगोनिया, स्पर्मोगोनिया, स्पर्मोगोनियम, स्पर्मोगोनियम कहलाती है। नर जनन जो संरचना है वो क्या कहलाती है? स्पर्मोगोनियम कहलाती है। ठीक है बेटा, दूसरा बात करते हैं कि मादा जनन संरचना, मादा जनन जो संरचना है वो कार्पोगोनियम, कार्पोगोनियम कहलाती है। ये दोनों चीजें बेटा याद रखनी है। एक तो नर जनन जो संरचना है स्पर्मोगोनियम गोनियम कहलाती है और मादा जनन जो संरचना है वो कार्पोगोनियम कहलाती है। ठीक है बेटा, कार्पोगोनियम जो है, कार्पोगोनियम, गोनियम जो है इसमें जब निषेचन हो जाता है, निषेचन जो है उसके बाद इसमें फलनकाय बनते हैं। फलनकाय जो है उसका निर्माण होता है कार्पोगोनियम में। और ये फलनकाय दो प्रकार के हो सकते हैं, एक तो पेरीथीशियम, पेरीथीशियम, पेरीथीशियम फलनकाय बन सकता है और दूसरा एपोथीशियम, एपोथीशियम। ये दो फलनकाय बनते हैं कार्पोगोनियम में, पेरीथीशियम और एपोथीशियम फलनकाय जो है उनका निर्माण होता है। और इन फलनकाय जो हैं इनमें एस्कस, एस्कस फिलामेंट बनती हैं, एस्कस फिलामेंट बनती हैं। इनके अंदर ही क्या बनते हैं, एस्कस फिलामेंट जो है उनका निर्माण होता है। ठीक है बेटा। और एस्कस फिलामेंट पर एस्कोस्पोर, एस्कोस्पोर जो है उनका निर्माण होता है। और ये एस्कोस्पोर अंकुरित होकर, अंकुरित होते हैं और अंकुरित होकर कवक तंतु का निर्माण करते हैं। क्या बनाएँगे? कवक तंतु। और ये कवक तंतु जो है उचित शैवाल, उचित शैवाल से मिलकर ये लाइकेन के थैलस जो है उसका निर्माण करते हैं, लाइकेन के थैलस का निर्माण करते हैं। बेटा एक बार समझना इसको दोबारा कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एस्कोलाइकेन जो है उसमें पाया जाता है, जिसमें केवल कवकांश ही भाग लेता है, शैवालांश भाग नहीं लेता है। कवक तंतु जो है उस पर सबसे पहले लैंगिक संरचनाएँ बनेंगी। नर जनन जो संरचना है स्पर्मोगोनियम कहलाएगी, मादा जनन संरचना है कार्पोगोनियम कहलाती है। कार्पोगोनियम में निषेचन के बाद पेरीथीशियम और एपोथीशियम फलनकाय बनते हैं, जिसमें एस्कस फिलामेंट बनती हैं। इन फलनकाय में क्या बनेंगे? एस्कस फिलामेंट। और ये एस्कस फिलामेंट में एस्कोस्पोर बनते हैं। क्या बनेंगे? एस्कोस्पोर। और ये एस्कोस्पोर जो है ये अंकुरित होकर पहले कवक तंतु बनाएँगे और कवक तंतु उचित शैवाल से मिलकर लाइकेन के थैलस का निर्माण करता है। ठीक बेटा, अब हम सबसे पहले नंबर ए पर जो है वो लेते हैं स्पर्मोगोनिया, स्पर्मोगोनियम।
स्पर्मोगोनियम यानी नर जनन संरचना, स्पर्मोगोनियम। देख बेटा, ये है स्पर्मोगोनियम। स्पर्मोगोनियम क्या है कि कुछ लाइकेन है ऐसी हैं जिनके थैलस पर, जिनका जो थैलस होता है उस थैलस की ऊपरी सतह पर, ऊपरी जो सतह है उस ऊपरी सतह पर फ्लास्क, फ्लास्क नुमा संरचनाएं धसी हुई पाई जाती हैं। फ्लास्क नुमा संरचनाएं, जैसे ऊपरी सतह है और इस पर ये फ्लास्क नुमा जो संरचना है ये धसी हुई पाई जाती है, ठीक है। और इनका जो ऊपरी सिरा होता है जिस पर एक छिद्र होता है वो ओस्टियल कहलाता है। ऊपरी सतह पर ये एक छिद्र के रूप में खुलती हैं जिसे क्या कहा जाता है, ओस्टियल। ये जो फ्लास्क नुमा संरचना जो धसी हुई है थैलस में, ये स्पर्मोगोनियम कहलाती है और जिसके ऊपरी शीर्ष पर जो छिद्र है वो ओस्टियल कहलाता है। ये जो गुहा होती है, फ्लास्क की जो गुहा होती है, इस गुहा में दो प्रकार के कवक तंतु बनते हैं। दो प्रकार के क्या बनते हैं, कवक तंतु बनते हैं। दो प्रकार के कौन से हैं, जिसमें एक है बंध तंतु, बंध तंतु, और दूसरा है उर्वर तंतु, उर्वर तंतु, उर्वर तंतु और बंध तंतु। देखिए बंध तंतु जो है इस पर तो जो पुमणु है उनका निर्माण नहीं होता है। पुमणु का जो निर्माण है वो किस पर होता है, उर्वर तंतु पर होता है। तो उर्वर तंतु जो होता है, ये जैसे ये उर्वर तंतु है, इसके शीर्ष पर पुमणु जो है उनका निर्माण होता है। इनके शीर्ष पर किसका निर्माण होता है, पुमणु जो नर युग्मक होता है इसका निर्माण होता है। और ये पुमणु जो है ये नर युग्मक की भांति कार्य करता है। ये किसकी भांति कार्य करता है, नर युग्मक जो है उसकी भांति कार्य करता है। परिपक्व होने के बाद जब पुमणु परिपक्व हो जाता है, परिपक्व होने के बाद ये पुमणु जो है ये ओस्टियल के द्वारा जो है म्यूसिलेज, म्यूसिलेज के साथ बाहर आ जाता है। जो म्यूसिलेज है उसके साथ क्या आ जाता है, बाहर आ जाता है ओस्टियल के द्वारा। जैसे ये पुमणु जो अंदर बन रहे हैं स्पर्मेटियम जो है, ये जब परिपक्व हो जाते हैं तो म्यूसिलेज जो है उसके द्वारा के साथ ओस्टियल के द्वारा बाहर आ जाते हैं। ठीक बेटा, तो ये है स्पर्मोगोनियम, एक फ्लास्क नुमा संरचना है जो ऊपरी सतह पर बनती है। ठीक है, और इसमें दो प्रकार के कवक तंतु बनेंगे, बंध तंतु और उर्वर तंतु। उर्वर तंतु के शीर्ष पर पुमणु बनते हैं जो नरयुग्मक होते हैं, और परिपक्व होने के बाद म्यूसिलेज के साथ ये ओस्टियल के द्वारा बाहर आ जाते हैं। ठीक है बेटा, तो ये इसकी पहली जनन संरचना हो गई स्पर्मोगोनियम। ठीक है बेटा, अब दूसरी संरचना लेते हैं इसकी। वो दूसरी संरचना है कार्पोगोनियम। देखिए बेटा, कार्पोगोनियम जो है ये मादा जनन संरचना होती है, मादा जनन संरचना होती है कार्पोगोनियम। ठीक बेटा, कार्पोगोनियम जो है मादा जनन संरचना होती है, ये बहुकोशिकीय, बहुकोशिकीय होती है। ठीक है, और आधारीय भाग, इसका जो आधारीय भाग होता है, आधारीय भाग जो होता है ये कुंडलित होता है। आधारीय भाग कैसे क्या होता है, कुंडलित। ये वाला जो भाग है ये क्या है, कुंडलित होता है। ठीक है, जिसे क्या कहा जाता है, एस्कोगैनी, एस्कोगैनी कहा जाता है। जिसका आधारी भाग कुंडलित होता है वो एस्कोगैनी कहलाता है। तथा ऊपरी सिरा, ऊपरी सिरा जो है ये ऐठा हुआ, ऐठा हुआ नलिकाकार होता है, ऐठा हुआ नलिकाकार होता है, जिसे ट्राइकोगैनी, ट्राइकोगैनी कहा जाता है। ये जो ऐठा हुआ जो भाग है ये क्या कहलाता है, ट्राइकोगैनी कहलाता है। और आधारी भाग जो कुंडलित होता है वो एस्कोगैनी कहलाता है। कार्पोगोनियम जो मादा जनन संरचना होती है, बहुकोशिकीय होती है, जिसका आधारीय भाग कुंडलित होता है जो एस्कोगैनी कहलाएगा। ऊपरी भाग ऐठा हुआ होता है, नलिकाकार होता है, जिसे ट्राइकोगैनी कहा जाता है। ठीक है बेटा, अब देखिए जो कार्पोगोनियम है, इस कार्पोगोनियम का निर्माण, अब निर्माण कैसे होता है? कार्पोगोनियम का जो निर्माण है ये लाइकेन में जो मज्जा होती है, मज्जा जो है उसके किसी भी कवक सूत्र, किसी भी कवक सूत्र के द्वारा हो सकता है। ये जो कवक सूत्र होते हैं, इन कवक सूत्र के द्वारा इसका निर्माण हो सकता है। तो कार्पोगोनियम का जो निर्माण है वो मज्जा में उपस्थित किसी भी कवक सूत्र के द्वारा हो सकता है। ठीक है बेटा, एस्कोगोनियम जो होती है, एस्कोगोनियम जो है ये मज्जा में धसा हुआ होता है। ये एस्कोगैनी, एस्कोगैनी जो है ये मज्जा में, मज्जा जो है उसमें धसा रहता है। भाई आधारीय भाग है जो कहां पर स्थित होता है, मज्जा में धसा रहता है। और ट्राइकोगैनी, ट्राइकोगैनी जो है ये थैलस से बाहर निकला रहता है, जो थैलस है उससे बाहर निकला रहता है। भाई ये जो एस्कोगैनी है ये तो मज्जा में धसा हुआ है, और ट्राइकोगैनी जो है ये थैलस से बाहर निकला हुआ होता है। ठीक है, जिसके ऊपर जिलेटनी, <coughs> जिलेटिनी आवरण जो है ये पाया जाता है। ट्राइकोगैनी जो है इसके ऊपर किसका आवरण पाया जाता है, जिलेटिन जो है उसका आवरण पाया जाता है, जो थैलस से बाहर निकला रहता है। ठीक है बेटा, तो ये हो गया कार्पोगोनियम। कार्पोगोनियम क्या है, मादा जनन संरचना होती है, बहुकोशिकीय संरचना है ये, बहुकोशिकीय पूरी संरचना। और इसका आधारीय भाग क्या होता है, कुंडलित होता है, कुंडलित है, जिसके, जिसे हमें क्या नाम दे दिया, एस्कोगैनी नाम दे दिया। ऊपरी सिरा जो होता है, इसका ये ऊपरी सिरा है, ये ऐठा हुआ नलिकाकार होता है, जिसे ट्राइकोगैनी कहा जाता है। ठीक है बेटा, कार्पोगोनियम जो है इसका निर्माण मज्जा में, थैलस की जो मज्जा होती है उस मज्जा में किसी भी कवक तंतु से हो सकता है। कवक सूत्र या कवक तंतु जो है उसके द्वारा इसका निर्माण हो सकता है। एस्कोगैनी कहां स्थित है, मज्जा में धसा हुआ है। ट्राइकोगैनी जो है ये थैलस के बाहर निकला हुआ होता है और इस पर जिलेटनी आवरण उपस्थित होता है। ये हो गया बेटा, इसका एस्कोगोनियम हो गया और कार्पोगोनियम हो गया। ठीक है बेटा, दोनों नर जनन अंग भी हो गया और मादा जनन अंग भी हो गया। अब आता है निषेचन, फर्टिलाइजेशन।
निषेचन। अब देखिए बेटा निषेचन कैसे होता है इसमें कि पुमणु, पुमणु, पुमणु मतलब वो क्या हो गया, स्पर्मेटियम, स्पर्मेटियम यानी पुमणु जो है ये विमुक्त होती हैं। स्पर्मेटियम जो है ये क्या हो जाते हैं, विमुक्त हो जाते हैं। विमुक्त होने के पश्चात ये ट्राइकोगैनी, ट्राइकोगैनी जो है उसके ऊपरी सिरे पर, ऊपरी जो सिरा है उस ऊपरी सिरे पर चिपक जाती हैं। देखिए बेटा, जब पुमणु जो है ये मुक्त होते हैं तो ये विमुक्त होकर ट्राइकोगैनी, ये ऊपरी भाग है ट्राइकोगैनी, इस ट्राइकोगैनी के ऊपरी भाग से चिपक जाते हैं। ठीक है बेटा, तो सबसे पहले हमने जो करवाया था इसमें वो था स्पर, स्पर्मोगोनियम, और स्पर्मोगोनियम में क्या बनते, पुमणु, और पुमणु जब मुक्त होंगे ये विमुक्त होकर ट्राइकोगैनी जो है उसके शीर्ष भाग से चिपक जाते हैं। ठीक है बेटा, और जहां से वो चिपकते हैं तो दोनों के बीच, दोनों के बीच जो भित्ति है, जहां से वो चिपकते हैं दोनों के बीच की भित्ति जो है वो गल जाती है, दोनों के बीच की भित्ति गल जाती है। और पुमणु, पुमणु यानी स्पर्मेटियम जो है उसकी अंतर्वस्तुएं, अंतर्वस्तुएं यानी उसका आंतरिक जो पदार्थ है वो ट्राइकोगोनी, ट्राइकोगैनी जो है इसमें प्रवेश कर जाता है। भाई जैसे ये ट्राइकोगैनी है, इसका ऊपरी सिरा है और इस पर पुमणु आकर चिपकता है। ठीक है, अब पुमणु चिपकने के बाद दोनों के बीच की जो भित्ति है वो गल जाती है, जिससे पुमणु की जो अंतर्वस्तुएं हैं वो किस में प्रवेश कर जाती हैं, ट्राइकोगैनी में प्रवेश कर जाती हैं। ठीक है, ये नहीं कहा जा सकता है कि दोनों का जो केंद्रक है, दोनों का जो केंद्रक है वो आपस में संयोजित होता है। ये अभी तक पूरी तरह से ज्ञात नहीं हुआ है कि उन दोनों का केंद्रक आपस में संयोजित होता है, होता है या नहीं होता है, ये अभी पूरी जानकारी नहीं है। लेकिन पुमणु की जो अंतर्वस्तुएं हैं ये किस में प्रवेश कर जाती हैं, ट्राइकोगोनियम जो है उसमें, ट्राइकोगैनी जो है उसमें प्रवेश कर जाती हैं। ये है इसमें निषेचन की क्रिया कि पुमणु विमुक्त होते हैं जो ट्राइकोगैनी के ऊपरी सिरे पर चिपक जाते हैं।
तथा दोनों के बीच की भित्ति जो है वो गल जाती है और पुमणु की अंतर्वस्तुएं या आंतरिक पदार्थ जो है वो ट्राइकोगोनी में प्रवेश कर जाता है, ट्राइकोगैनी में प्रवेश कर जाता है। लेकिन दोनों का केंद्रक आपस में संयोजित होता है ये या नहीं होता है, ये अभी तक ज्ञात नहीं हुआ है। ठीक है बेटा, तो ये है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, जिसमें हमने दो चीजें पढ़ी। एक तो पढ़ी स्पोरो स्पर्मोगोनियम यानी नर जनन अंग जो पढ़ा, और दूसरा कार्पोगोनियम मादा जनन अंग और निषेचन। ठीक है बेटा, अगला जो होगा उसमें बताएंगे निषेचन के बाद किस प्रकार परिवर्धन की क्रिया होती है। ठीक है बेटा, तो आज के लिए इतना ही, thank you.